दोस्तों यहाँ मेरा फर्स्ट नेम दिया गया है और यहाँ हमारा लास्ट नेम दिया गया है। अब मुझे इनको आपस में कंबाइन करना है तो हम लोग कौन सा फंक्शन यूज करते हैं, या तो & function यूज करते हैं, या तो concatenate function का यूज करते हैं, या तो textjoin function का यूज़ करते हैं इनको आपस में कंबाइन करने के लिए। लेकिन आज हम दोस्तों इसे Vlookup फॉर्मूले का यूज़ करके कंबाइन करने वाले हैं। अगर मुझे डेलीमीटर भी ऐड करना है लाइक कॉमा ऑब्लिक डैश, तो वो भी हम इसी के अंदर ऐड करेंगे। कुमार को ऐड करना है बीच में तो हम कुमार को भी ऐड करेंगे। टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग करना है तो वो भी हम Vlookup फॉर्मूले के अंदर ही कर देने वाले हैं। आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलने वाला है आज, तो Video के अंदर लास्ट तक बने रहिएगा। आइए Video को आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी सच्चा हम सफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। तो दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं यहाँ फर्स्ट नेम है और लास्ट नेम है। अब मैं देखिए क्या करूँगा, ध्यान से देखिएगा, Video को स्किप मत करिएगा क्योंकि ये आपके लिए नया है। आज तक आपने Vlookup फॉर्मूले का यूज़ करके कभी टेक्स्ट को आपस में कंबाइंड नहीं किया, उसकी फॉर्मेटिंग नहीं की है, लेकिन आज आप कुछ नया सीखने जा रहे हैं। यहाँ हम करेंगे इक्वल टू Vlookup, ठीक है, लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू हम क्या देंगे, देखिएगा ध्यान से, राम को सिलेक्ट करेंगे एंड हम देंगे, क्योंकि मुझे बीच में स्पेस भी देना है। राम, जैसे हम टेक्स्ट कंबाइन करेंगे तो राम स्पेस मिश्रा, ठीक है, तभी हमारा देखने में अच्छा लगेगा। तो एंड के साथ हम क्या करेंगे, डबल इन्वर्टेड कामा में एक स्पेस देंगे और फिर डबल इन्वर्टेड कामा लगाएंगे। ये हमारा हो गया स्पेस के लिए। फिर से हम एंड लगाएंगे, उसके बाद हम इस मिश्रा को सिलेक्ट करेंगे, राइट। अब हम कॉमा लगाएंगे और टेबल अरे देखिए कैसे सिलेक्ट करेंगे। पहले हम इस पूरे फर्स्ट नेम को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, एंड लगाएंगे और फिर यहाँ हम लिखेंगे डबल इन्वर्टेड कामा, फिर एक स्पेस देंगे और फिर डबल इन्वर्टेड कामा लगा देंगे और फिर से हम एंड लेंगे और इसको सिलेक्ट करेंगे लास्ट नेम को, राइट। अब हम क्या करेंगे, कॉमा लगाएंगे, कॉलम इंडेक्स नंबर यहाँ हम वन लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम फिर से कॉमा लगाएंगे, एग्जैक्ट मैच के लिए हम जीरो लगाएंगे, ब्रैकेट बंद, और अब आपको कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मारना है। तो आप देखिए हमारा टेक्स्ट कंबाइंड हो चुका। अब मुझे इसे नीचे भी ड्रैग करना है, तो अब हम क्या करेंगे, अरे वाले रेंज को F4 function की दाब के फ्रीज कर देंगे, ठीक है। आइए कर लेते हैं हम फ्रीज। इसको भी मैंने फ्रीज कर लिया, इस वाले रेंज को भी मैंने फ्रीज कर लिया, क्योंकि अगर हम फ्रीज नहीं करेंगे, फॉर्मूला अगर हम ड्रैग करेंगे तो ये ऊपर नीचे सीक्वेंस होगा, तो रिजल्ट में थोड़ी दिक्कतें आ जाएंगी, ठीक है। अब हम कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मारेंगे तो ये हमारा आ गया राम मिश्रा, राइट। अब हम इसको नीचे ड्रैग कर देंगे तो अभी आप देखिए हमारा पूरा नाम आ चुका है, राम मिश्रा, अमित शर्मा, आप चेक कर लीजिए, मोहन मिश्रा, ठीक है, राइट। अब इसके अंदर देखिए हम कैसे परफॉर्म करने वाले हैं और भी बहुत सारा कुछ नया सीखने वाले हैं। अब मुझे जैसे मान लीजिए राम मिश्रा के बीच में ऑब्लिक ऐड करना है, तो हम ये जो हमने यहाँ लिखा था डबल इन्वर्टेड कामा में ब्लैंक स्पेस दिया था, यहाँ आप क्या कर सकते हैं, ऑब्लिक लगा दीजिए पहला चीज़, और यहाँ भी आप अरे में भी क्या करेंगे, ऑब्लिक लगा दीजिए और कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मार दीजिए। तो देखिए यहाँ ऑब्लिक लग चुका है। इसी तरह आप नीचे इस फॉर्मूले को ड्रैग कर दीजिए, ठीक है। इसी तरह आप ऊपर भी कर सकते हैं यहाँ। तो अभी आप देखेंगे हमारे हर नेम पे ऑब्लिक लग चुका है, राइट। अब हम ऑब्लिक को हटा देते हैं।
अब दोस्तों अगर अभी आप देख रहे हैं हमारा टेक्स्ट में क्या है, राम मिश्रा पूरा कैपिटल से है, आप देख रहे हैं। तो अभी हम चाहते हैं कि हमारा आर कैपिटल से हो, बाकी सारे अल्फ़ाबेट स्मॉल से, उसके बाद एम कैपिटल से और बाकी सारे अल्फ़ाबेट हमारे स्मॉल से हो, यानी हमारा प्रॉपर फॉर्मेटिंग में आ जाए। तो हम क्या करेंगे, इस Vlookup के आगे हम जस्ट एक प्रॉपर फार्मूला यूज़ कर लेंगे, राइट। और ये हो गया हमारा टेक्स्ट और यहाँ इसको ब्रैकेट बंद कर देंगे कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर। तो अभी आप देखिए हमारा प्रॉपर फॉर्मेटिंग हो चुकी है दोस्तों। अब दोस्तों अगर आपको इसमें कुमार बीच में ऐड करना है तो वो कैसे करेंगे, आइए उसको भी सीखते हैं। उसके लिए दोस्तों हमारे पास एक फॉर्मूला होता है सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला, तो आइए यूज़ करते हैं। सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला मैंने ओपन किया, टेक्स्ट मेरा यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया, मेरा टेक्स्ट हो गया, ठीक है, कॉमा ओल्ड टेक्स्ट। देखिए जो हमारा सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला है ये क्या करता है, जो हमारे ओल्ड टेक्स्ट होते हैं उसकी जगह आप कोई नया टेक्स्ट या वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो इस फॉर्मूले का यूज़ करके आप इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए ये क्या हो गया, मेरा ओल्ड टेक्स्ट यहाँ से यहाँ तक मेरा हो गया ओल्ड टेक्स्ट, ठीक है। तो यहाँ मैंने सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला लगाया, उसके बाद जो टेक्स्ट है मेरा यहाँ से यहाँ तक मेरा टेक्स्ट हो गया, यानी जो अब मेरा राम मिश्रा है यहाँ से यहाँ तक मेरा राम मिश्रा आ रहा है इसके अंदर, ठीक है, comma old text. Old text हम क्या देंगे, ओल्ड टेक्स्ट आप देखिए ध्यान से देखिएगा, ओल्ड टेक्स्ट आप क्या देंगे इसमें। अब हमारा बोल रहा है ओल्ड टेक्स्ट, तो ओल्ड टेक्स्ट आप क्या देंगे, ओल्ड टेक्स्ट हम देंगे डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर स्पेस देंगे, क्योंकि इसी की जगह मुझे कुमार को ऐड करना है, ठीक है। इतना हुआ, फिर मैं कॉमा दूंगा न्यू टेक्स्ट, न्यू टेक्स्ट क्या लिखेंगे हम, डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखेंगे हम कुमार, राइट। मैंने कुमार लिख दिया, इतना कर दिया, डबल इन्वर्टेड कामा को मैंने क्लोज कर दिया, ठीक है, ठीक है, ब्रैकेट बंद किया, कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर मार दिया, ठीक है। तो अभी आप देखिए, अभी आप देख रहे हैं कि हमारा किस तरह आ गया, पूरा एक साथ पूरा कंबाइंड हो गया, राइट। तो हम क्या करेंगे, यहाँ जो है एक स्पेस यहाँ देंगे, एक स्पेस हम यहाँ देंगे, ठीक है, और यहाँ हम कुमार को अच्छे से लिख लेंगे, यानी ये स्मॉल से कर देंगे, ठीक है, और कंट्रोल शिफ्ट के साथ इंटर। तो आप देखिए हमारा टेक्स्ट कंबाइंड हो चुका है, बस इसको ड्रैग कर दीजिए दोस्तों, हमारा काम हो चुका है। तो दोस्तों आज आपने काफ़ी कुछ नया सीखा है और वीडियो भी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, क्योंकि ये काफ़ी न्यू ट्रिक्स है, शायद यूट्यूब पे भी ये ट्रिक्स आपको ना मिले। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।